इंडिन टाइम्स डेली में आपका फिर से स्वागत है और भारत की मुख्य दस खबरें इस प्रकार हैं पॉंग्रिस प्रेजडेंट राहूल गांधी ने कहा कि गुजरात चनाव के नतीजे बीजेपी के लिए बहुत बड़ा जटका था उन्होंने कहा कि इस से प्रेम नरेंदर मोदी की विश्वस नियता पर सवाल उठ गया है क्योंकि वह ब्रश्टा चार के मुद्दे पर चुप हैं जिसमें बीजेपी के मुख्या अमित शाह के बेटे जैशा के कारुबार में अचानक आई उच्छाल जैसे आरोग भी शामिन है पीम नरेंदर मोदी द्वारा लक्षवदीप और उनके तटिये इलाकों के एक दिवसिये दोरे के बीच तामिलनाडू और केरल ने राहतकार्य और कुनरवास के लिए 17,500 करोड की मान की है मोदी ने उन परिवार वालों से मदद का वादा किया है जिनके घरवाले सैकलोन ओखी के आने के बाद से गायव है विमाचल प्रदेश का मुख्य मंत्री चुने जाने की अनिश्चित्ता जारी है और MLA जैराम ठाकुर और केंद्रिय मंत्री जेपी नट्डा सहित पांच नाम सामने आए हैं मुख्य मंत्री के हारे हुए उमीदवार प्रेम कुमार धुमल के नाम पर भी विचार हो सकता है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी द्वारा पूर प्रधान मंत्री मनमोहन सिंग पर ये आरोप लगाये जाने पर कि गुजरात विधान सभा चुनाओं के लिए उम्होंने पाकिस्तान के साथ मिलकर साज़िश रची है मंगलवार को भी लोग सभा का काम ठप रहा कॉंग्रेस संसद नारा लगाते हुए संसद से बाहर चले गए आतंकी और सुरक्षा बलों के बीच गोला बारी के दौरान चम्मू और कश्मीर के शौपिया जिले में दो आतंकी और एक महिला मारे गए जबकि नौ आम नागरे खायल हो गए है अधिकारियों ने इस खबर को फैलने से रोकने के लिए दक्षन कश्मीर में इंटिनेट सेवा बंद कर दी है यूनियन रोड ट्रांसपोर्ट एंट्रिपिंग मिनिस्टर नितिन गटकरी ने कहा कि इंलिन वाटर वेस के जरिये देश में विकास की क्रांती आएगी उन्होंने कहा कि जल्द ही मुंबाई और गॉआ और मुंबाई और अन्डमान और निकोबार द्वीद के लिए क्रूज सेवा शुरू की जाएगी इस साल अब तक पाकिस्तान, एलोसी और अंतराश्ट्रे सीमा पर सीज़ फायर का आज सो 81 बार उलंगन कर चका है इन सीज फायर उलंगन में 12 नागरिक, सेना के 14 जवान और बियस एफ के 4 जवान मारे गए महराश्ट्र सरकार ने एक नोटिस जारी करके कहा है कि अब से राज में दुकाने और संस्थाने 24 घंटे खुली रहेंगी हाला की शराब की दुकाने और सिनमा घरों में पाबंदी अब भी लगी रहेगी घने धुंद और खराब रोशनी की वज़ा से यूपी के बस्ती जिले में एक कार जाकर एक खड़ी हुई गैस टैंकर से टकरा गए जिससे तीन लोगों की मौत हो गए एक और हाथसे में खराब रोशनी की वज़ा से लखनाउ आगरा एक्सप्रेस वे में करीब दस बाहन एक दूसरे से टकरा गए जिसमें दरजनों लोग खायल हो गए बॉलिवुड की सूपरस्टार शारुख खान ने फिल्म उद्योग में अपने 25 साल पूरे होने पर कहा कि उन्हें महसूस नहीं होता है कि वह 50 वर्ष के हो गए हैं और अब भी अपने प्रशंसकों को खुश करने का मौका ढोंगते रहते हैं बॉलिवुड में 25 साल पूरे करने के उपलक्ष में जीसने अवाद्स 2018 ने उन्हें समानित किया हमारे साथ जुरे रहें दोस्तों हम कैनेडा की महत्वपूर खबरों के साथ जल्द लोटेंगे